हेलो दोस्तों, मैं Saurabh Malik आप सभी का Topic Study में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज Reasoning की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं तेरह अलग अलग टाइप के सवाल जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिएगा और जो दोस्त अभी तक चैनल के साथ में नहीं जुड़ा है तो नीचे रेड कलर का बटन दबा करके खुद भी जुड़ जाइए। और जो आपका दोस्त होगा प्रिपरेशन कर रहा होगा किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की, ALP, TECHNICIAN, GROUP D, RPF, VDO, किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहा है तो उसको भी बताइए, उसको भी चैनल के साथ में जोड़ लीजिएगा। बेल आइकन को ध्यान से ऑन कर लीजिएगा, बेल आइकन ऑन रहेगी तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचते रहेंगे। मैथ की वीडियो का दो से तीन, Reasoning का नौ से दस और जीके का लाइव टेस्ट चलता है रात को डेली ग्यारह बजे। और देखिए दोस्तों, मैं सोच रहा हूँ कि नौ अगस्त को एग्जाम है ALP TECHNICIAN वालों का, तो तब तक आपको कम से कम भी चार सौ पाँच सौ क्वेश्चन कवर करा दूँ Reasoning के। इसी तरीके से मैथ के सोच रहा हूँ, अगर आप चाहते हैं कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन लेके आऊँ तो आप वीडियो को लाइक और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करिए ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिले और आपका सपोर्ट मुझे दिखे कि हाँ आप सपोर्ट कर रहे हैं, तो आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन लेके आऊँ मैं। और देखिए दोस्तों, मैं Unacademy की लर्निंग ऐप पे भी पढ़ाता हूँ। यहाँ पे मैंने बहुत सारी मैथ की वीडियो अपलोड की है। अगर आपको videos देखनी है Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड करके वहाँ पे Saurabh Malik सर्च करके आप मुझे फॉलो कर सकते हैं और उन सभी videos को देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज की वीडियो को। प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा, अगर समझ में आए तो लाइक जरूर करिएगा। तो पहला क्वेश्चन है, एक बार आप खुद भी ट्राई कर सकते हैं, बाकी मैं इसको बता देता हूँ, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। यहाँ पे क्या है देखिए, आठ एट का जो स्क्वायर होता है वो सिक्सटी फोर, ट्वेल्व का स्क्वायर आपका वन फोर्टी फोर, फिर सिक्सटीन का स्क्वायर आपका टू फिफ्टी सिक्स, फिर नेक्स्ट किसका आएगा। अब देखिए यहाँ पे एट था, यहाँ पे ट्वेल्व हो गया, यहाँ पे सिक्सटीन हो गया, तो नेक्स्ट कितना आएगा, ट्वेंटी आएगा, क्योंकि इनके बीच में सभी के चार चार का डिफरेंस है। ठीक है, तो ट्वेंटी का स्क्वायर कितना हो जाएगा चार सौ, तो सीधा आपका राइट आंसर हो जाएगा चार सौ। ठीक है, अब इतना टाइम नहीं है कि मैं आपको बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन करूँ चीज़ों को, बस आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कर लीजिएगा। ठीक है, जितने भी मैं क्वेश्चन लेके आता हूँ उन सभी को क्वेश्चन को देख लीजिए, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ही है। नेक्स्ट आप क्वेश्चन को देख लीजिए ये, तो देखिए इसमें क्या चल रहा है, आप जितने भी क्वेश्चन मैं लेके आ रहा हूँ उनको ट्राई कर सकते हैं वीडियो को रोक करके। ठीक है, इसमें क्या चल रहा है आपका, ए का अपोजिट जेड होगा, ठीक है, सी का अपोजिट आपका एक्स होगा, ई का अपोजिट we होगा और जी का अपोजिट टी होगा। तो नेक्स्ट इसी तरीके से आपका अगर देखा जाए तो एच का अपोजिट होता है आपका एस, ठीक है, जे का अपोजिट होता है आपका क्यू, ठीक है भाई, और एल का अपोजिट होता है आपका ओ, और एम का आपका सभी को पता होगा एन। ठीक है, तो यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा एस क्यू ओ एन, तो एस क्यू ओ एन आपका डी राइट आंसर हो जाएगा। अब एक चीज़ और यहाँ पे देखिए, अगर आपकी ये अल्फ़ाबेट्स याद होते, ठीक है, अपोजिट अल्फ़ाबेट्स याद होते इनके, तो आप इस क्वेश्चन को विद इन सेकंड कर सकते थे। अगर याद नहीं होंगे तो आप इस क्वेश्चन को हंड्रेड परसेंट गलत भी कर सकते हैं और आप इसको छोड़ भी सकते हैं। तो मैं आपको पहले भी कई बार बोल चुका हूँ कि अल्फ़ाबेट्स के अपोजिट सारे याद कर लीजिए, उनकी मैंने ट्रिक भी आपको बताई थी। अगर आपको याद नहीं होते हैं तो एक काम जरूर कर लें, जब भी आप एग्जाम देने जाएंगे तो वहाँ पे रफ शीट जो आपको मिलेगी उस पर लिख लेना A B C D, A से एम तक, ठीक है। ये लिखना है जैसे मैं बता रहा हूँ, ए से एम तक लिखिएगा, फिर एम के नीचे एन और इस तरीके से लिखिएगा फिर जेड, ठीक है। यानी कि ये वाली सीक्वेंस में फॉलो करके आप लिख लीजिएगा, उनके ऊपर नंबर डाल लीजिएगा, वो रफ शीट लेते ही कर लेना इस काम को, तो आपको बहुत हेल्प मिल जाएगी फिर क्वेश्चन सोल्व करने में, ठीक है। कम से कम, अ, जो टाइम आप लगाएंगे या फिर क्वेश्चन को छोड़ के आएंगे वो नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए आशा करता हूँ कि आपने इसका आंसर दिया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन थ्री, नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। Q T U I L M B E F इस तरीके से कुछ लिखा है, नेक्स्ट क्या आएगा, ठीक है भाई। देखिए इस टाइप के बहुत क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं, इसलिए मैं ज़्यादा से ज़्यादा कवर करा रहा हूँ। तो यहाँ पे सीधा सीधा आपका देखिए, जैसे ऊपर मैं आपको बताया था कि इसका रिलेशन इसके साथ में होता है, तो यहाँ पे ऐसा रिलेशन नहीं बन रहा है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। यहाँ पे क्या चल रहा है, क्यू में प्लस थ्री करेंगे तो टी बन जाएगा और टी में प्लस वन करेंगे यानी कि टी यू नेक्स्ट वर्ड हो जाएगा, प्लस वन करेंगे तो यू आ जाएगा। उसी तरीके से आई में प्लस थ्री करेंगे एल और एल में प्लस वन तो एम। उसी तरीके से आपका बी ई एफ लिखा है जो सा, तो बी में प्लस ई थ्री करेंगे तो ई बन जाएगा और ई में प्लस वन करेंगे तो एफ बन जाएगा। तो अब आपको एक ऐसा ऑप्शन ढूंढना है जिसमें प्लस थ्री करे और प्लस वन करे तो आपका नेक्स्ट यहाँ पे आ जाए। तो आप चेक कर सकते हैं इन सभी में, तो ये वाला राइट आंसर है। डब्लू में, डब्लू में प्लस थ्री करेंगे तो आपका जेड बन जाएगा और जेड में प्लस वन करेंगे तो ए बन जाएगा, तो राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। आशा करता हूँ कि आपको क्लियर हो रहे होंगे क्वेश्चंस। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन फोर है आपकी स्क्रीन पे, आप ट्राई कर सकते हैं इसमें क्या चल रहा है। वीडियो को रोक करके ही ट्राई करिएगा क्योंकि मैं तो स्टार्ट हो जाता हूँ क्वेश्चन को देखते ही, ठीक है। तो यहाँ पे क्या चल रहा है देखिए, सबसे पहले एल में प्लस फोर करेंगे पी आ जाएगा और ओ में से माइनस फोर करेंगे तो के हो जाएगा, ठीक है। उसी प्रकार आपका अगर आई में प्लस फोर कर देते हैं तो आपका एम बन जाएगा, ठीक है, और आर में से माइनस फोर कर देते हैं तो एन बन जाएगा, ठीक है। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। आशा करता हूँ कि क्लियर हो गया होगा क्वेश्चन, ठीक है। ट्राई करते रहिए और नहीं होता है तो जो मैं बता रहा हूँ उसको उसको देखते रहिए, ठीक है। तो आपको क्वेश्चन भी क्लियर होते रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन फाइव बहुत अच्छा क्वेश्चन है, देखते हैं कितने बच्चे इसका राइट आंसर कमेंट बॉक्स में करते हैं। पहले ये देखिए एट लिखा है, ट्वेंटी एट लिखा है, फिफ्टीन लिखा है, नेक्स्ट आपका चार ऑप्शन आपके सामने है, तो क्या आएगा यहाँ पे। अब यहाँ पे अगर देखा जाए तो ये स्क्वायर भी नहीं है किसी का, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आएगा, ये चल रहा है तीन का स्क्वायर माइनस वन, तीन का स्क्वायर कितना होगा नाइन, और नाइन में से माइनस वन करेंगे तो एट हो जाएगा। फिर तीन का क्यूब प्लस वन, तो तीन का एक बार यानी कि थ्री का स्क्वायर हुआ है, फिर थ्री का क्यूब हुआ है, थ्री के स्क्वायर में से पहले माइनस वन हुआ है और फिर थ्री के क्यूब में प्लस वन हुआ है, तो कितना हो जाएगा, थ्री के क्यूब होता है ट्वेंटी सेवन, प्लस वन करेंगे ट्वेंटी एट। तो रिलेशन तो आपको ने फाइंड आउट कर लिया। यहाँ पे उसी प्रकार आपका क्या करेंगे, फिफ्टीन में फोर का स्क्वायर, ठीक है, माइनस वन, तो कितना हो जाएगा, चार चौक सोलह, माइनस वन हो जाएगा। फिर नेक्स्ट आपका हो जाएगा चार का क्यूब कितना होता है, सिक्सटी फोर, और सिक्सटी फोर में प्लस वन करेंगे तो सिक्सटी फाइव, राइट आंसर आपका बी हो जाएगा, option B is the right answer. आशा करता हूँ कि क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन सिक्स, यहाँ पे लिखा है ऑक्सीजन जलाना, कार्बन डाइऑक्साइड, चार ऑप्शन आपके सामने हैं, तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। जलाने के लिए आपको किसी भी चीज़ को जलाने के लिए, क्योंकि वैक्यूम में कभी आग नहीं लगती है, ठीक है, तो जलाने के लिए आपको ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड बुझाने के लिए प्रयोग की जाती है, तो option C is the right answer. तो आशा करता हूँ कि आपको ये क्लियर हो रहे होंगे। इस टाइप के क्वेश्चन भी बहुत पूछे जाते हैं। घोड़ा खुर, तो जिस तरीके से रिलेशन यहाँ पे दिया गया है तो आप देख लीजिए कौन सा रहेगा यहाँ पे, तो मनुष्य पैर, ये वाला राइट हो जाएगा, पहले वाला ही राइट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे घोड़े को के जो पैर में होता है उसको खुर बोलते हैं, यानी कि जो नीचे के पैर होते हैं उसके, उसको खुर बोलते हैं। तो मनुष्य के पैर को, मनुष्य के भी पैर होते हैं, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि आपको ये क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन एट, देखिए अब ये जिस टाइप का क्वेश्चन है ये बहुत कंफ्यूज करने वाला है, ठीक है। अब यहाँ पे आप या तो इन्हें ऑप्शन के अकॉर्डिंग करिए या फिर इसमें रिलेशन फाइंड आउट करिए, ठीक है, क्योंकि ये लिखा है एक नंबर सिक्स फाइव टू फोर। अब यहाँ पे आप क्या सोचेंगे कि यार इसका इससे क्या रिलेशन बना होगा, फिर इसका किसके साथ में रिलेशन बनेगा, कुछ ना कुछ रिलेशन फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे आप इसमें, ठीक है। तो क्वेश्चन एट में देखिए क्या चल रहा है, जिस तरीके से नंबर लिखे हैं सिक्स फाइव टू फोर और सिक्स फोर सिक्स फाइव, तो आप इसमें देखेंगे रिलेशन क्या चल रहा है, तो सिक्स को तो बिल्कुल वैसे का वैसे रख दिया गया है, फिर फाइव में से माइनस वन करके रख दिया गया है, तो दो डिजिट आपकी आगे मिल गई, रिलेशन क्या है पता चल गया। फिर नेक्स्ट आपका चला है चार, प्लस चार कर दिया गया है टू में, तो सिक्स हो जाएगा, और फिर प्लस वन कर दिया गया है लास्ट वाली डिजिट में, तो फाइव हो जाएगा। तो बड़ा ही अलग सा रिलेशन है, ठीक है, बट आपको ध्यान रखना है कि इस टाइप के रिलेशन भी आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो उसी तरीके से हम इस यहाँ पे कर लेते हैं, नाइन में तो जीरो प्लस करेंगे तो आपका जीरो नाइन ही रहेगा, और नाइन में से सॉरी सिक्स में से माइनस वन करेंगे तो आपका फाइव हो जाएगा। फिर उसी प्रकार आपका थ्री में प्लस फोर करेंगे तो आपका सेवन, और एट में प्लस वन करेंगे तो नाइन। तो सीधा सीधा आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, nine five seven nine, nine five seven nine आपका राइट आंसर हो जाएगा। Nine five seven nine is the right answer. आशा करता हूँ कि क्लियर हुआ होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नाइन बहुत ही सिंपल है, देखते कितने बच्चे कर पाते हैं। One sixty nine, one forty four, one twenty one और हंड्रेड, और नेक्स्ट क्या आएगा, तो यहाँ पे सीधा सीधा स्क्वायर चल रहा है, थर्टीन का स्क्वायर, ट्वेल्व का स्क्वायर, इलेवन का स्क्वायर, टेन का स्क्वायर, तो यहाँ पे किसका आएगा, नाइन का। नाइन का स्क्वायर कितना होता है, एट्टी वन, तो राइट आंसर सी हो जाएगा। विद इन सेकेंड आप इसको कर सकते हैं। और ये क्वेश्चन आपका RPF में पूछा गया था, ठीक है। तो ये देखिए कुछ जरूरी नहीं होता कि RPF में पूछा गया था वो ALP TECHNICIAN. रेलवे के आपका जो पैटर्न रहता है ना वो मोस्टली सेम ही रहता है आपका एग्जाम का, मतलब जो लेवल रहता है वो ज़्यादा ऊपर नीचे नहीं होता है। ALP TECHNICIAN हो गया, ठीक है, GROUP D हो गया, लेवल में थोड़ा अंतर आ सकता है बट क्वेश्चन का टाइप वही रहता है। तो ये क्वेश्चन ये नहीं कि RPF के लिए ही बना है, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, इवन आपके एसएससी के एग्जाम में भी पूछा जा सकता है, जीडी वाले में, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट आपका देखिए बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन टेन, एक बार ट्राई करिए इसका आंसर क्या होगा। तो आशा करता हूँ कि आपने इसका आंसर कमेंट बॉक्स में कर दिया होगा। देखिए इसका सीधा सीधा मैं आपको यहाँ पे समझाता हूँ। अगर हम उल्टा करके चले, यहाँ से उल्टा चले, 96 डिफरेंस है, फिर 48 डिफरेंस है, फिर 24 डिफरेंस है, फिर नेक्स्ट 12 डिफरेंस है, तो आपका किस तरीके से डिफरेंस कम होता जा रहा है। और अगर आप इसके आगे से चलेंगे प्लस सिक्स प्लस ट्वेल्व, यानी कि सिक्स सिक्स का इंक्रीज होता जा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट हर एक नंबर में यहाँ पे हुआ, ठीक है, जितना नंबर ये था तो सिक्स इंक्रीज हुआ, फिर यहाँ पे ट्वेल्व हो गया, यहाँ पे डबल, यानी कि जितना जो भी नंबर था उसका डबल करता हुआ जा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपका सिक्स का सिक्स इसमें घटता हुआ जा रहा है, तो यहाँ पे आपका इसका आधा हुआ है, तो इसका आधा कितना हो जाएगा सिक्स, और सिक्स इसमें ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा इलेवन, तो राइट आंसर यहाँ पे आपका इलेवन आ जाएगा। आप इसको उल्टा भी चल सकते हैं, यानी कि इधर से चलेंगे तो नाइन्टी सिक्स है, हाफ कितना हो गया फोर्टी एट हो गया, हाफ हो गया ट्वेंटी फोर, हाफ हो गया ट्वेल्व, तो हाफ हो जाएगा सिक्स, और सिक्स यहाँ पे कब बनेगा जब यहाँ पे इसका फाइव में सिक्स प्लस कर देंगे, तो eleven is the right answer, ठीक है। ऑप्शन डी, ऑप्शन डी हो जाएगा आपका राइट आंसर। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन। क्वेश्चन इलेवन भी आपका एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ही क्वेश्चन है, इस टाइप का क्वेश्चन भी आता है। तो यहाँ पे देखिए क्या चल रहा है, यहाँ पे डबल रिलेशन चल रहा है, जैसे इनका रिलेशन चल रहा है प्लस टू का, ठीक है, प्लस टू, तो और नेक्स्ट प्लस टू करेंगे तो इसमें क्या आ जाएगा, आई आ जाएगा। फिर इसका चल रहा है प्लस वन का, पी क्यू आर, ठीक है, तो नेक्स्ट क्या आ जाएगा, एस आ जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा एस। तो ये दो क्वेश्चन मार्क लगे हैं, पहले वाले पे एस आ जाएगा जो कि इससे आर से एस हो जाएगा और जी से आई हो जाएगा, तो यहाँ पे आई आ जाएगा, तो राइट आंसर आपका ए हो जाएगा। तो आशा करता हूँ कि ये भी आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन ट्वेल्व है, इसमें बोला गया है कि दी गई श्रृंखला में गलत संख्या ज्ञात कीजिए, बीस, चालीस, दो सौ, चार सौ, दो हज़ार, चार हज़ार, आठ हज़ार। अब इसमें से एक गलत दे रखी है कोई भी संख्या, तो वो आपको फाइंड आउट करनी है। कैसे करेंगे, देखिए बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है वैसे तो, अगर थोड़ा सा आप दिमाग लगाएंगे। यहाँ पे एक बार तो डबल किया गया है और एक बार पाँच गुना किया गया है, यानी कि टू एक्स और फाइव एक्स का रिलेशन चल रहा है, यहाँ पे भी डबल रिलेशन। आजकल जितने भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं वो डबल रिलेशन के ही ज़्यादातर पूछे जा रहे हैं, ठीक है। चाहे वो क्वेश्चन बहुत सिंपल होगा बट डबल रिलेशन के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो यहाँ पे देखिए जैसे इसका रिलेशन इसके साथ में क्या है, डबल का, तो यहाँ पे हो गया टू एक्स, फिर इसको नेक्स्ट पाँच गुना कर दिया गया, तो एक बार पाँच गुना होगा तो कितना हो जाएगा, चालीस का पाँच गुना दो सौ, फिर इसको डबल किया गया चार सौ, फिर इसको पाँच गुना किया गया तो दो हज़ार, इसका डबल दो हज़ार का चार हज़ार हो जाएगा, फिर चार हज़ार का यहाँ पे टू एक्स कर रखा है, ये गलत है, तो ये हो जाएगा आपका पाँच गुना, पाँच गुना कितना हो जाएगा बीस हज़ार, तो ये आपका हो जाएगा राइट आंसर, यानी कि यहाँ पे आठ हज़ार की जगह बीस हज़ार आएगा, ठीक है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा C, C is the right answer. तो देखिए दोस्तों सॉरी इसके लिए सबसे पहले तो मैंने यहाँ ऊपर लिखा था थर्टीन क्वेश्चन, ये क्वेश्चन ट्वेल्व ही थे इस क्वेश्चन में, इस वीडियो में।
तो अब अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन लेकर आऊँ, एक एक दिन में पंद्रह बीस क्वेश्चन कवर कराऊँ, तो आपको इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक देने होंगे, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने होंगे। और आज मैं बहुत बिजी होते हुए भी आपके लिए बहुत मतलब जल्दबाजी में वीडियो बनाई है। अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ आप इसको एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और आपका कोई भी डाउट है नीचे कमेंट बॉक्स में पूछेगा। किसी किसी कई बार मैं देखता हूँ कि क्वेश्चन में गलती हो जाती है। कल की एक वीडियो थी, कल की नहीं परसों परले दिन की मैंने अभी देखी वो वीडियो, तो उसमें एक छोटी सी गलती हो रखी है एक कैलकुलेशन में, मैथ की वीडियो थी। तो बहुत से बच्चों ने कमेंट किया पॉजिटिवली और बहुत से ने किया निगेटिवली। तो यार एक बात सोचिए, मैं आपके लिए Reasoning की वीडियो मैं बनाता हूँ, मैथ की आपकी बनाता हूँ और जीके का लाइव टेस्ट मैं लेता हूँ, खुद का मेरा भी कुछ काम है, ठीक है। तो आपको कंटिन्यूसली सपोर्ट कर रहा हूँ क्योंकि बहुत से बच्चे मेरे को पॉजिटिवली रिप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। तो अगर आप चाहते हैं कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन लेकर आऊँ, अगर आप मुझे पॉजिटिवली हैंडल करेंगे ना, तो मैं ऐसा एक समझ लीजिए आपके लिए एक ऐसा टीचर हूँ कि आपको बहुत कुछ दे सकता हूँ, ठीक है। बट यार कभी-कभी अगर कोई छोटी-मोटी गलती हो जाती है तो उसको आप देख लिया करें कि इतनी गलती बड़ी गलती नहीं है, क्योंकि मैं आपको इतनी सारी चीज़ें पढ़ा रहा हूँ तो एक दो हो भी जाती है, ठीक है। तो उसको पॉजिटिवली आप करेक्ट कर लिया करें, कमेंट बॉक्स में कर दिया करें, तो मैं बिल्कुल भी कुछ भी नहीं बोलूँगा यार, किसी से भी गलती हो सकती है, ठीक है। तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा और आपकी कोई भी डाउट है नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। पीडीएफ लेने के लिए टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, करंट अफेयर और बाकी चीज़ों के लिए आप फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं कल, और सारी की सारी वीडियोस के playlist में लिंक दे रखे हैं मैंने, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को देखने के बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।